इनके लबे रंगी की निठावरे थी के जिसने जुनेदे पूछते ये हैं गुना हो जाते हैं तौबा करता हूं फिर गुना नेक बनना चाहता हूं आपके बुजर्गों की रीत हैं गटे से दूआ की तो हम क्या कीजिए सवाल के अंदर पहले जितना लिखना था तारीफात अलकाबात वगेरा लिख लीजिए जाए किजिए उसके नीचे के अंदर लाइन करके सवाल लिख दीजिए ताकि तलाशने में आसानी हो मुझे कहां से पढ़ना है कहां से हुरू करना है सवाल आपका तो कुछ समझ में नहीं आया ये सूरत समझ में आये कि शायद आपको नेक बनना ये मालूम करते हैं गुना करते हैं तौपा करते हैं कि इसके लिए अख्तियार किया जाए गलत एड्रेस पर आप आगए नेक बनने के लिए आपको चाहिए कि किसी नेक शक्स नेक बख्त की सोहबत में जाए और वहां जाकर मालूम करें कि नेक किस तरह बना जाएगा अल्ला तबारक बताला का कुर्ब किस तरह हासिल किया जाएगा ये चैनल मसाइल शरीयत लोगों की छोटी छोटी जरूरत और मसाइल ताहरत वगेरा के सवालों के जवाब के लिए है और रही बात ये कि बुज़र्गाने दीन या मेरे दुर्गों की री तो रिवायात से तो मैं तुम्हो हट गया यानि साबित कदम नहीं रह सका इसका मुझे खुदा की कासम अफ़सोस है ये कोई मुबालगा आजिजि नहीं है इसका मुझे अफ़सोस है कि मैं उसके साबित कदम न रह सका तो किसी नेकी सह casoत इakterकरकर से तर पर अगये गोहई करेंगी इंशालला। नेकी की हुकुम या नेकी की दावत की बिना पर लोगों को भी इस आगा कर देंगे। और जब तक आपको कोई ऐसा शक्स नहीं मिलता, यानि ऐसी सोहबत आपको नहीं मिलती, नेक बनने की, जब तक आप एक छोटा सा काम कर लीजिए, दो पहर का खाना बंद कर दीजिए, और शाम में सिर्फ दो रोटी ही खाईए, इस से ज़्यादा ना खाएं, अगर आपका का मेहनत और मशक्कत का नहीं है, और इसके साथ साथ छोटा सा अमल भी कर लीजिए, नेक बनने का नहीं होगा, लेकि आखिरत में असानी के लिए होगा, उल्मा एहल सुन्नत से मुलाकात जरूर किया कीजिए, उसका तरीके कार ये रखिए, कि हफ़ते महीने में एक दिन अप अपने लाके की लाके से दूर दरास्त खोड़ा, जहां तक आपकी खुवत हो जाने की, या मदारिस वगेरा में, जो उल्मा एकराम पढ़ाते हैं, दर्स मुदरिस वगेरा हैं वहाँ पर, तो उनसे मुलाकात कीजिए, यानि छुट्टी में एक दिन मुकरर कीजिए कि में जाना, आलिम इदीम की जियारत के लिए इंशाला ताला ये अबादत भी होगा, और महां जाकर आप सिर्फ उनसे अपने हक में दूआ कराकर वापस आजाएं, उनके लिए कुछ ताहई वगेरा, कुछ नजरा आना जो आपकी ताकत भर हो, भी उनको नावाजें उस ची खुद आपका जामीन होगा, वरना फिर ये कि आपको किसी ऐसे की सोहबत इख्तियार कर देगा, जो आपको नेक बना देगा, इससे बड़ा फायदा ये होगा कि एक तो उल्मा एहल सुन्नत से मुलाकात या उल्मा की मजलिस में बैठने से अकल मंदी और हिकमत आती है, प्राम साइव से मुलाकात करें और उनसे काई़ित और धुजा कराने के और उनसे मुझाफ्वा करें दस्ती बोश करें और उनसे अपने लिए दुगा करां वापस आयाए इसी तना अवटे में एक दिना पैशा कर सकते हैं, यह आ या मैं आपको एक ऐसा आसाना बता रहा बरूज-ई-跑-e-qyamat आपके लिए आसानी पेदा करने बाला इसे इक फायदा यह भी होगो कि आप को उतने ही आलिम haddeen पहचानते होंगे यह आपको खैसे चाहिे और यह चैहिआ हो और यह जो मैं बता रहा हूं यह बीना नेग बने भी वही मामला को जननतानी जाएगी तो कियामत में इतने उल्मा होंगे जब ये शफात कर रहे होंगे उम्मत की जब लोग इनको अपने-पने मामलाद गिनवा रहे होंगे कि हमने आपकी मदद की थी खिद्मत की थी वजू का पानी दिया था दस्त बोसी की थी दूआ सलाम किया था महबत से आपसे मु कर रहे होंगे उनकी लाइन में आप भी जाएंगे तो आपको तो बहुत सारे लोग जानते होंगे उस वक्त में क्यूंकि आपने काफी से मुलाकात कर ली होगी तो ऐसा तो नहीं होगा कि वो सारे उल्मा ही बरोज कयामत हक पर इसाब नहीं होंगे जितने जादा से में आता था और कोई पूचता यानि किसी और गरस नहीं आता था सिर्फ दूआ सलाव मुसाफ़क अगने आता था तो आपका बेड़ा आसानी से पार हो जाएगा उनकी शफात के जरी जो मसला था वो भी हल हो जाएगा तो इसलिए सोहबत अलमा एकराम के अख्तियार कीजिए उन लोगों से ज्यादा मुलाकात कीजिए और उलमा से ज्यादा राबता रखने का ये फाइदा भी होगा कियामत में ज्यादा उलमा एहले सुननत आपको जानेंगे पेचानेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी अप कहीं भी जाकर अपनी मगफिरत करवा लेंगे औ और अगर आपको उलमा से ज्यादा लोग जानेंगे ना तो ये आपके लिए खत्रे वाली बात है क्योंकि जैसा कि आजकल मीटप अगएरा का ट्रेंड भी चल रहा है लोग आजकल बड़े मीटप रखते हैं कि मैं फला जगा आ रहा हूं मुस्ते मिलने आ जाओ बुदरका जादा लोग जानते थे तो जादा लोगों के सामने जलील होना पड़ेगा इसलिए दुनिया में छुपकर रहें और शोहरत से दूर रहें पबलिक सिटी से दूर रहें और मुलाकात करें तो सिर्फ उलमा एहले सुन्नत से और ये अपने घरों को छोड़कर अपने शहर खिदमत के लिए सुन्यत की खिद्वेत के लिए आते हैं तहवारों में भी गरों से दूर रहते हैं मस्जिदों में होते हैं तो इनकी खेर खोई भी किया कीजिए मुलाकात कीजिए जाकर और ये राय खुदा में जाना आना भी इंशालला ताला आपकी मगफरत होगी इस सबी लोग जो अगर जिसको पसंद आए और इसको लगे किया मेरी कुदरत में कि एक दिन हफ़ते महीने में चुटी होती है, चलो आज एक मस्जिद में इमाम साब से मुलागात करके आएं, अजिद में आजयें कि एक्राम और मशायख एक्राम की बारगा में हाजरी देंगे, दस्तपोसी करेंगे, इनके खिनमत करेंगे, वरोज कियामत आपकी मगफरत के लिए बहुत आसानी हो जाएगी, आप नेक दुनिया में बन पाएं या ना बन पाएं, बहराल आपका मकसद हल हो जाएगा, इस तरह करने से आपको जन्नत आसानी से मिल जाएगी,